नमस्कार दोस्तों सुवागत आपश्विका आपके अपने चनल केरेपट पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लेकर आएं सामने ग्यान के टो फेंडर क्यूशन जो आपके आने वाले सभी एक्जाम के लिए बहुत ही मैथप पून रहने वाले दोस्तों इस वीडियो को आप लोगों ने लास्तिक लगाना है और परते क्यूशन का आंसर जरूर लगईगा कमेंट बोक्स में और अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आपके सभी डाउट यहाँ पर दूर के जाएंगे और अगर आपको यह वीडियो चे लगए तो वीडियो को लाइक किजिए आपको वीडियो कैसी लगी देखते हैं आज की वीडियो का फैस्ट कुश्चन जैहिन दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चनल करता हूं दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको तो 500 जीके के क्यूशन प्रवाइड करा रहे हैं जो आपके आन क्लासों का नोटिकेशन में भी बिलता रहा है आपको और आप लोग अपने फ्यूचर के लिए अपने एक्जाम के लिए यहाँ पर प्रिपेर हो सकें तो प्लेज वीडियो को लाइक भी करेंगे आपने सभी दोस्तों को साथ सेर करेंगे इस वीडियो को ताकि वह भी आप पर जोड़ें वह भी अपने एक्जाम की त्यारी को आगे बड़ा सकें तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं पर्ते क्योशन का अंसुर कमेंट बोक्स में देने लिए आपको पांच सेकेंड किसमें दिया जाए कर ठीक है तो चलिए देखते हैं आज का अनाई मुदी यहां पर राइट अंस होगा अगला क्योशन है चाय की खेति के लिए उप्यूक्त मिट्टी कौन सी है सब इससे उत्तम मिट्टी चाय की खेति के लिए कौन सी होती है तो दोस्तों या रिखना लेटी राइट मिट्टी चाय की खेति के लिए उत्तम मिट्ट option C, आपका laterize, मिटी यहाँ पर right answer होगा, अगला question है, वरिद गंगा किस नदी को कहा जाते हैं, किसको कहा जाते हैं, गोदावरी नदी को दोस्तों, वरिद गंगा की नाम से जाना जाते है, option D, आपका गोदावरी नदी यहाँ पर right answer होगा, अगला question है, दक्सिन की गंगा किस नदी को कहा जते है किसको कहा जते है काविरी नदी को दक्षिन की गंगा की नाम चे जाना जते है option c आपका काविरी नदी यहां पर right answer होगा अगला question है मिटी का अध्यन क्या कहलते है साथ यों कमेंट करेंगे मिटी का अध्यन क्या कहलते है तो दोस्तो पेडोलोजी कहलते है यादखना option B आपका पेडोलोजी यहां पर right answer होगा next देखे अगला question है भारत का एक मातर सकरिये जो आलाम की किस दूइप परस थी थे भारत का एक मातर सकरिये जो आलाम की किस दूइप रहे तो दोस्तो यादखना बैरन दूइप रहे option A आपका बैरन दूइप यहां पर right answer होगा अगला question है शोंपेंस जन जाती कहां के निवासी है तो दोस्तो यादखना निकोबार दूइप के हैं option B आपका right answer होगा निकोबार दूइप next है new moon दूइप कहां परस थी थे तो दोस्तो यादखना बंगाल की खाड़ी में है option D आपका बंगाल की खाड़ी यहां पर right answer होगा अगला question है comment करना भारत का लक्ष दीप यहाँ पर right answer होगा अगला question करते है भारत का रूर किस पठार को कहा जाता है भारत का रूर किस पठार को कहा जाता है तो दोस्तों यारेकन चोटा नागपूर पठार को भारत का रूर कहा जाता है option C आपका चोटा नागपूर पठार option D आपका 330 यहां पर right answer फोगाyd nu कि माले किसी परकार का परवत हैं हिमाले किस परकार का परवत हैं तो जोस्तो यहारत केगा वलित परवत is option D आपका वलित परवत यहां पर right answer अगला question है कौन सा नदी डेल्टा नहीं बनाती है कौन सी नदी है गो डेल्टा निर्मान नहीं करती है तो दोस्तों राइट और यहां पर option D head aad b यानि न्ययुकत 9-9 तो जुदो फिर्यां को डिये आपकर राइत अंश उत्ल fluoragu यह यह लोग नदी है यह आप लोग यार रखना नेक्स्ट है दुआ धाचल प्रपात किस नदी में गिरता है दुआ धाचल प्रपात है किस नदी में गिरती है तो दोस्तों आपका सही होगा option D नर्मदा नदी में option D नर्मदा नदी आपका right answer होगा अगला question है दोस्तों गर आपने अभी तक वीडियो को लाइक निकिया तो please साथ वीडियो को लाइक करें अपने सभी दोस्तों को share कर देजी एक बार जल्दी से अगला question है comment करना चटानों का अध्यन क्या कहलते है चटानों का अध्यन क्या कहलते है तो दोस्तों या रखना पैट्रोलोजी option C आपका right answer का चटानों का अध्यन पैट्रोलोजी कहलते है या रखना अगला question है जीलों का अध्यन क्या कहलते है जीलों का अध्यन क्या कहलते है तो दोस्तों क्या कहलते है लिम्नोलोजी option A आपका सभी होगा जीलों का अध्यन लिम्नोलोजी कहलते है option A आपका सभी होगा नेक्स्ट है, पुरानी जलोड मिट्टी को क्या कहा जते हैं, तो दुस्त क्या कहा जते हैं, बांगर कहा जते हैं, option B आपका बांगर राइट अंसर होगा, next है, पवन दवारा निर्मिते मैदान क्या कहलते हैं, क्या गते हैं पेडी प्लेन किलाते हैं option A आपका पेडी प्लेन यहां पर right answer होगा अगला question है नवीन जलोड मिटी को क्या कहा जाते हैं खादर कहा जते है, option C, आपका खादर यहां right answer होगा, अगला question साती हो, बताना जली से, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है, कौन सा है, तो जिस तो अमर कंटक है, option D, आपका अमर कंटक यहां पर right answer होगा, अगला question करते है ब्रहम पूट नदी को तीबबत में किस नाम से जाना जते हैं सांगपो के नाम से जानते हैं option C आपका सांगपो right answer होगा अगला क्योशन करते हैं लक्ष दीप में दीपों की कुल संख्या कितनी है तो तो याद रखना कितनी 36 option D आपका लक्ष दीप में कुल 36 दीप हैं याद रखना option D आपका 36 right answer होगा अगला क्योशन है नेलगरी परवत माला की सबसे उची चोटी कौन सी नेलगरी परवत की माला की सबसे उची चोटी कौन सी है 12 बेटा option B आपका 12 बेटा यहाँ पर right answer होगा अगला क्यूश्यन है गारो खासी जैनतिया जन जातिया भारत के किस राजे में रहती है तो दोस्तो आपका से होगा मेघाले अप्शन C आपका मेघाले से होगा भारत में सबसे अधिक जो वर्षा होती है वह मेघाले में होती है याद रखिएगा कपास की खेति के लिए उप्युक्त मिट्टी कोन सी होती है काली मिट्टी आपका काली मिट्टी यहाँ पर राइट अंस होगा नेश्ट है बागीरति अलकनन्दा नदी किस स्तान पर आकर मिलती है तो तो दोस्तो या रखना देव पर्याग में Option A आपका देव परियाग यहां पर राइट अंस होगा Next है नीलगरी की पहाड़ी कहाँ परस थी थे दोस्तो इस वीडियो के इंदर हम आपको तो 500 क्यूशन कराएंगे तो इस वीडियो को आंग तक ज़रूर लगाना है अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक निके तो लाइक भी करना है इसे भी को तो दोस्तो नीलगरी की पहाड़ी कहाँ पर है तो आपका सही हो जाएगा तमिल नाडू में Option C तमिल नाडू आपका सही आंसर हो जाएगा Next है एमरोल आइलेंड के नाम से किस दिविप को जाना जाते है एमरोल आइलेंड के नाम से किस दिविप को जाना जाते है तो दोस्तो याद देखना अंडमान निकुबार को जाना जाते है Option B आपका अंडमान निकुबार यहाँ पर है Right answer होगा Next है जाड़े के मोशम में तमिलनादु राजमे वर्सा किस मान्शुन के कारण होती है तो दोस्ट याद रेखना लोटता हुआ मान्शुन कौन सा मान्शुन है? लोटता हुआ मान्शुन के कारण होता है option C आपका right answer होगा next लक्स दीप की राजधानी का है? option A आपका कारण होगा next बिहार का सोक किस नदी को कहा जते? तो दोस्ट याद रेखना कोशी नदी को कहा जते? option C आपका कोशी नदी यहाँ पर right answer होगा चलिए next आदम ब्रिज किनके बीच स्थी थे? तो दोस्ट आदम ब्रिज किनके बीच में है? तमिल नाडू और सिरल लंका के बीच में स्थी थे? option B आपका तमिल नाडू और सिरल लंका right answer होगा अगला question है भारत का एक मातर सुशूप्त जवाला मुकी किस दोईपर स्थी थे? भारत का एक मातर सुशूप्त जवाला मुकी किस दोईपर है? तो दोस्तो या रखना कौन से दोईपर है? नारकॉंडम दोईपर option D आपका नारकॉंडम दोईपर यहाँ पर right answer होगा अगला question है बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है दोस्तो कोशी नदी को कहा जाता है बिहार का शोक कहा जाता है हमने पीछा को बताए था तो यहाँ पर बात ओरी बंगाल का शोक तो दोस्तो बंगाल का शोक कहा जाता है दामोजद नदी को Option B, आपका सुगाँ पर दामोदर नदी को बंगाल का सो के कहा जाता है. Next, निमली की तमेश से कौन सी नदी पस्षिम दिशा की और परवाहित होती है? ऐसे कौन सी नदी है? जो पस्षिम दिशा की और परवाहित होती है. कौन सी है तो दोस्तों या रखना तापती नदी और नर्मदा नदी दो नदिया है जो परसिम दिसा की और प्रवाइद होती है option D आपका B और C यहाँ पर right answer होगा option D सभी हो जाएगा नेक्स ए अन्यवा निकोवार की राजधानी काँए आप निकवार की राजधाने काँपर है तो दोस्तों काँपर हैं पोर्ट बलेयर में आपका पोर्ट बलेयर यहाँ पर right answer होगा next ए de काली मिटी को किस नाम से जाना जते है आप अगला क्यूशन दोस्तों बताना आप लोगे नर्मदा एवं तापती नदी के बीचे कौन सी परवत माला स्थिते हैं तो दोस्तों आपका सही हो जाएगा अगला क्यूशन करते हैं आपका मेगना यहाँ पर राइट एंस होगा अगला क्यूशन है दक्षिन परसिम मानसुन सरव परतम भारत के किस राजे में आकर टकराती हैं वेरी वेरी इंपोर्टन क्यूशन साथ हो कमेंट करना दक्षिन परसिम मानसुन सबसे पहले भारत के किस राजे में आकर टकराती हैं तो दुश्य आल है केरल राजे मेंukaं अप्शन दी आपका केरल राजे लोगा अगला जो किगारत में अदिकांश वर्षा किस मांशुन से होते हैं COB in the अपका को साधरी कहा जाता है किसी परवत मालाको साधरी कहा जाता है किसको आज़ते हैं तो दोस्तो आज़ते हैं पस्चिमी घाट को साध्री के नाम से जान ज़ते हैं option B आपका पस्चिमी घाट यहां पर से होगा like और share जुरू करना दोस्तो अगर आप लोग यहां पर पहली बार आए आज़ते हैं किसको दोक्टर होमी जांगीर बाबा को माना ज़ते हैं दोस्तो आपका से होगा 1945 में 1945 option C right answer next देश का पर्थम परमान रेक्टर अप्षरा की स्थापना कब की गई देश का पहला परमान रेक्टर दोसो अप्षरा है वो याद है कि इसकी स्थापना कब की गई तो दोसो उन्ने सो चपन में देश के पर्थम पर्मानों रेक्टर की अफ्षरा की स्तापना 1906 में की गई option C आपका right answer होगा. Next, योजनाओं को अंतिम स्विकर्ती या अनुमोधन किसके दौरा परदान की जाती है, तो दोस्तों यारखनार राष्टी विकास परिशद के दौरा. Option B आपका राष्टी विकास परिशद यहाँ पर right answer होगा. Next, गरीबी हटाओं को नारा किस पंच वर्शे जिना में दिया गया था, तो दोस्तों पंच पंच वर्शे जिना में इंद्रा गांदी की दौरा गरीबी हटाओं को नारा दिया गया था. गरीबी हटाओं को नारा दिया गया था, पंच वर्शे जिना में. अगला किस ने, बार्वी पंच वर्शे जिना का कारिय काल क्या है? तो दोस्तों यारकना, दो हजार बारा से दो हजार सत्रे. अगला किस ने, रमन अनुसंधान के अंदर कहां परस्तित है? तो दोस्तों यारकना, बैंगलूर में. अप्शन डी, आपका बैंगलूर राइट अंसर होगा. नेक्स्त, यारकना दोस्तों, भारत में परमान उर्जाय की स्थापना किस वर्श की गई थी? नेक्स्त है, भारी जल, डी, टुओ की खोज किस ने की थी? दोस्तों, भारी जल जल जो होता है, रास्याइनिक नाम, डूटेरियम ओक्षाइड होता है, रास्याइनिक नाम, केमिकल ने में, डूटेरियम ओक्षाइड होता है, और इसका परयोग नाभी की रेक्टों में, म प्रियोग करते हैं तो इसके खोज किसने की तो जिस्टों यार एकना HC यूरे ने HC यूरे ने भारे जल की खोज किती option एपका राइट होगा next है पर तेकंवर्स सैयुक्त राष्ट दिवस को किस दिथि को मनाया जाते थे किस तिति को मना जाते हैं, 24 अक्टूबर को मना जाते हैं, option C, आपका 24 अक्टूबर यहाँ पर right answer होगा, अगला क्योशन है, युअनों के पर्तम महास्चीव कोन थे, युअनों के पहले महास्चीव कोन नियुक्त किया गये थे, कोन थे तोसो, तो आपका सही होगा, option B, त्रिगवेली घाना, option B, त्रिगवेली घाना, युअनों के पर्तम महास्चीव थे, option B, right answer होगा, next, बाबा परमानू, अनुशन संधान के अंदर कहा सतीत है बी ए आर सी बाबा अटोमिक रिसेर्च सेंटर हिंदी में बाबा पर्मानुण संधान के अंदर होता है तो यह कहा पर दोस्तों कहा पर हैं ट्रामबे मूंबई औप्शन ए आपका से गया पर टामबे मुंबई में इस्तित है यारक न नेक्स्ट ए यूए नो की कारी-कारी भासा कौन सी है यूए नो की कारी-कारी भासा कौन सी है तो दोस्तो कौन सी है यूए नो की कारी-कारी भासा तो दोस्तो यारक न अंगरेज जी और फ्रेंज दोन very very important question दोस्तों कौन सी 5 वर्षियो जना थी जो पूरी तरह से ऐसफल रही थी तो कौन सी रही थी यार एकना 3 तीसरी 5 वर्षियो जना पूरी तरह से ऐसफल रही थी option C आपका 3 यहां पर right answer का next नेक्स ने अंतराश्टी नियालक का मुख्याले कहां पर सिती थे तो दोस्तों कह आपने हैं यह आपका निदर लेंड में यार एकना दोस्तों अंतराश्टी नियाले का मुख्याले निदर लेंड में सिता है option A आपका निदर लेंड राइट आंसर होगा next सैंविक्त राश्टंग योनों में हिंदी में भासन देने वाला पर्थव व्यक्ति कौन है योनों जिए दी हें लेगा हन उनों पर्थव और व्यक्ति लिए लिडंट ले फिए अगला हुइं लाआ आपके लिए निदे लेकिट करते हैं भारत में उच नियाले में मुख्य नमनेदिसकी नीक्ति कौन करता है तो दोस्तों याद किका राय ठा Celness बॉघा पूर ऑप्शन पानी का घंतो सबसे अधिक किस तापमान पर होता है तो दोस्तों या रखना चार डिगरी सेलसेश पर होता है option B 4 डिगरी सेलसेश आपका इस क्यूशन के लिए right answer होगा next है देखीगा रेशम का शिरुवादिक उत्पादन किस राज्य में होता है रेशम का शिरुवादिक उत्पादन किस राज्य में होता है तो दोस्तों या रखना right answer होगा option C करनाटक राज्य में option C करनाटक राज्य में रेशम का सबसे अधिक उत्पादन होता है या रखिएगा next है comment करना पूर्वी घाट की सबसे उंची चोटी कौन सी है तो दोस्तों या रखना महिंदर गिरी है option A महिंदर गिरी right answer होगा next दिकी का next है शूरिय के स्टै का तापमान कितना होता है शूरिय के स्टै का तापमान कितना होता है तो या रखना 6000 degree Celsius होता है option C 6000 degree Celsius आपका right answer होगा next दिकी का next है समूदर का पानी किस विदी के दुवारा गरम होता है समूदर का पानी किस विदी के दुवारा गरम होता है तो याद रखना संगवेहन विदी के दुवारा option B, right answer रोगा याद रखना संगवेहन विदी के दुवारा समूदर का पानी गरम होता है आप लोग याद रखीगा, next है, दिखीगा, सोरिया किस राज्य की जन जाती है, सोरिया निमन में से किस राज्य की जन जाती है, तो दोस्तों याद रखीगा, जारखंड, option A, right answer होगा, जारखंड राज्य की जन जाती है, सोरिया आप लोग याद रखना, option A, जारखंड आप आपका राइट अंसर होगा, नेक्स देखिगा, नेक्स है, सरीर में पित का निर्मान कहा होता है, सरीर में पित का निर्मान कहा होता है, तो यादकना यकृत में, उप्शन D, यकृत राइट अंसर होगा, नेक्स देखिगा, नेक्स है, उडिसा की पूरा राजधाने कहां थी उडिशा की पूरा राजधाने कान थी, तो दोस्तों यारेकना, कटक में, option B, right answer होगा, next देखीगा, अगला question है, bleaching powder का रासाइनिक नाम क्या है, bleaching powder का chemical, रासाइनिक नाम क्या होता है, तो दोस्तो या रखना, calcium hypochlorite होता है, option A, right answer होगा, bleaching powder का राचाइम क्या होता है, calcium hypochlorite, option A, right answer होगा, next देखीगा, next है, जोती दरवता का मातरक क्या है, दोस्तो अगर आपने अभी तक like नहीं किया है, तो like share करें, अगर आप यहां पर पहली बढ़ाएं, तो चनल को subscribe जुरू कर ले, दोस्तो देखीगा, जोती दरवता का मातरक क्या होता है, तो याद अखना candela, क्या होता है दोस्तो, candela होता है, option C, आपका राइट रोगा, next है, दिखीगा, Newton का अविसकार किसी ने किया, Newton का अविसकार किसी के दुआ रखे गया, तो तो याद रखना, James Chadwick की दुआ रखे गया था, option B, James Chadwick आपका राइट रोगा, next दिखीगा, next है, चकमा किस राज्ये की परमुख जन जाती है, तो याद रखना मिजोरम की, option D, राइट रोगा, याद रखना, चकमा मिजोरम राज्ये की परमुख जन जाती है, option D, राइट रोगा, next दिखीगा, next है, नोशेना का पूर्वी कमान कहां इस्तित है, तो या रखना विशाखा पत्नम में, option C, विशाखा पत्नम राइट रहोगा, next देखीगा, next है, कोरबा किस राज्ये की परमुक जन जाती है, राइट रहोगा, option A, right answer रहोगा, 36 जाती होट, next है, next देखीगा, next देखीगा, तो शिरुवाद ही तिनों तक, अंतरिक्स में रहने वाला विशाख रिकोर्ड किस ने बनाया? सबसे अरिक दिनों तक, अंतरिक्स में, रहने का विशाख रिकोर्ड किस ने बनाया, Sunita Williams ने Option B Sunita Williams इस question के लिए Option B right answer होगा आप लोग यह दखी गाद next है देखी गाद next question के लिए answer देंगे पानी की टंकी में काई को रोकने के लिए निमन में से किसका परयोगे किया जाता है पाने की टंकी में काई को रोकने के लिए निमन में से किसका प्रयोगे किया ज़ता है तो याद अखना कोपर सिल्फिट का उप्शन भी कोपर सिल्फिट आपका इसक्विशन के लिए राइट अन्स रोगा नेक्ष्ट एकगा यमिशन से क्याँ जब नहीं तंदा किया ज़ते तो आईतन और तापमान पर क्या फ़र्भाब पड़ता है तो बीक्रिश जह को जब नियत आपकर अन्स पर्थएगा और mature लिए परशिद है तो याद अखना भारी जल के लिए परशिद है किसी देश में मूद्रा स्पिती होने से सबसे अधिक लाब किसको मिलता है तो याद खेगा लेंदार को किसको मिलता है लेंदार को सबसे अधिक लाब मिलता है उप्शन दी लेंदार राई टांसर होगा नेक्स देखेगा नेक्स है सीशा का सिखा किस वन्स के सास को ने चलाय था सीशा का सिखा किस वन्स के सास को ने चलाय था तो दोस्तो याद रखना 7 वहन वंस के साथ को ने सीशा का सिखा सबसे पहले चलाय था option A, 7 वहन वंस, right answer रोगा, next दोस्तों comment करना जले से लिए हो जन जाती किस राज्य से समधित है, हो जन जाती किस राज्य से समधित है तो दोसो right answer रोगा जारखंड, option C, जारखंड इस question के लिए right answer रोगा याद रखीगा, next है, दिखीगा, galonizing में किस धातू का परियोगे किया जाता है, तो दोसो याद रखना, जस्ता धातू का, option B, जस्ता, right answer रोगा, याद रखीगा, next है, next question दिखीगा, जैंतिया, कहा की पर्मुक जन जाती है, जैंतिया, कहा की पर्मुक जन जाती है, तो याद रखीगा, में घाल ले की, option E, में घाल ले, right answer होगा, आप लोग याद रखीगा, next है, next question दिखीगा, जैंतिया, किसका उप्योग, भुकांब की तरवता को मापने में किया जाता है, जैंतिया, किसका उप्योग है, भुकांब की तरवता को मापने में कहा जाता है, तो याद रखना, reactor scale, option E, reactor scale, आपका right answer होगा, next है, दिखीगा, स्पेक्ट्रम में सबसे कम तरंग ध्याद किस रंग का होता है, स्पेक्ट्रम में सबसे कम तरंग ध्याद किस रंग का होता है, तो याद रखना, right answer होगा, नीला, option B, नीला रंकतर के दहाँ आदे सभसे कम होता है उप्शिन वी राइठ अनसरो होगा नेक्ष्ट है ॕ मैं विसाव का सभसे छोटा गन तंतर कोण है विसाव का सभसे छोटा गन तंतर कोन है तो याँ देखिया नोरू option C, नोरू आपका इस question के लिए right answer रोगा, next है, next देखीगा, next देखीगा दोसो, very very important question दोसो, plasma अनुशंधान के इंदर कहा इस्थित है, तो याद रखना गांधी नगर में, option A, right answer रोगा, दोसो यह जो गांधी नगर है, यह गुजरात राजे की राज़ता ने है, आप लोग याद रखना, next है, next देखीगा, रास तनूरा तेल रिफाइनरी किस देख में है, रास तनूरा तेल रिफाइनरी किस देख में इस्थित है, तो तो याद रखीगा राइटर सुगा सेंय औरनषज साओधी अरप में उप्षण बीक रास तणोरला टेल रिफाईरी कहां पर रहे है साओधी अरप में उप्षण बीक राइटर रखीगा नेक्स्ट है विषव की सबसे चोटी सीमा वाला देशे कुम सा है विशो की, सब इससे चोटी सीमा वाला देश कुन सा है, तो तो याद रखना, जिब्राल्टर, उप्शन D, राइट अंस होगा, जिब्राल्टर, आप लोग याद रखीगा, next है, next question रखीगा, बोक्साइट किस धातू का अइसक है, बोक्साइट है, निमन मेंसे, किस धातू क गाल निमन मेंसे, तो याद रखना, एलूमीनियम का, उप्शन C, एलूमीनियम, आपका राइट अंस रहोगा, next है, next है, लेपचा किस राज्य की पर्मुगी चिन रहती है, तो याद रखना, सिक्किम, option A, राइट रहुगा, सिक्किम, option A, राइट रहुगा, next है, नेक्स्ट है DNA Ccemation का परती पादन कीशन के था DNA Ccemation का परती पादन कीशन के चांड बरग ने Option C, right answer कांड बरग आप लोगे याद कीएगा दुस्तों, next है दिखीगा गदर पार्टी का मुख्यालने कहां इसी थे गदर पार्टी का मुख्यालने कहां इसी थे तो यार रखना San Francisco, option B, right answer होगा, next देकी का, next है, comment करना, धनपत राए, किस साहित ते कार का नाम था, धनपत राए, किस साहित ते कार का नाम था, तो दोसों यार रखिए, right answer हो जाएगा, प्रेमचंद, मुन्सी प्रेमचंद का नाम था, धनपत राए, आप लोगे रखना, option D right answer होगा, मुन्सी प्रेमचंद, next देकी का, केंदरिये, चावल अनुसंधान संस्तान कहां है, केंदरिये, चावल अनुसंधान संस्तान कहां पर है, तो यार रखना, कटक में, option D, कटक आपका इस question के लिए, right answer होगा, next है, देकी का, विसव की, सिरुवादिक बोली जाने व भाधराई कुन्सी है, विसव की, सबीच से अधिकory जाने वाली भाधराई कून्सी है, तो यार दखना दूस ऑंग्रेजी है, option B राई टांसओ का, पहली चीनी भाधराई, मंधारीач नी, अब अंग्रेजी भाधराई सभर बोली जाने वाली भाधराई, option B, अंग्रेजी राइट अंसर होगा next है दिखेगा किरिकेट बल्ले की चोडाई कितनी होती है तो दोस्तो या रखना 4.5 इंच होती है option C राइट अंसर होगा 4.5 इंच आप लोगे या रखेगा next है बारत रतं पाने वाला एक मात्र पाकेस्तानी कोन था वाइट रतं रहतन देश का शर्वोच नागरिक चल्वान है तो या रखना खना अभुद खार्ध अफ्वार खान करता है तो याद रखना जापान को किसको कहा जाता है जापान देश को उगुद्टे शूर्य का देशे कहा जाता है याद रखना वेटिकन सीटी विसव का सबसे चोटा देश कौन सा है तो दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों में ज्यादा ज्यादा इसको शेयर कीजिगा अगर आप यहाँ पर पहली बार आएं सबसे पहले आप ल नोडिफिकेशन आपको मिलता रहे और हमें कमेंट करके जुरू बताइए आपको वीडियो कैसे लगी तो चलिका जोस्तों मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब क्यों गुडबाए टेक